Hey everyone, welcome to Coding Scenes and wishing you a very happy new year 2023। आज के क्वेश्चन JavaScript के ऊपर है जिसमें कि हम try catch related question solve करने वाले हैं। तो मैं इसके बारे में पढ़ पढ़ रहा था तो मैं सोचा शेयर कर दूं। बेसिकली एक क्वेश्चन ये है कि एक फंक्शन के अंदर ट्राई और फाइनली ब्लॉक है। हमने ऑलरेडी Try Catch finally के बारे में पढ़ाई कर रखा है। तो ट्राई के अंदर रिटर्न फाइव हो रही है, फाइनली के अंदर रिटर्न टेन हो रही है और मैं इस फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ जिसका नाम है गेस आउटपुट। इसको सेव करके यानी मैं इसको रन जब करूँगा तो इसका आउटपुट क्या आना चाहिए आपको गेस करना है। आप चाहे तो इस वीडियो को पॉज करके गेस कर सकते हैं और ऑलरेडी हमने पढ़ रखा है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन मतलब छोटा सा यानी कि थोड़ा सा अलग होगा तभी क्वेश्चन पूछा गया है। तो जिनको नहीं पता मेरे साथ फॉलो करें, इवन मुझे भी नहीं पता था, मैंने जस्ट अभी पढ़ा। तो अगर मैं इसको सेव करके रन करूँगा तो मुझे जो आउटपुट मिलेगी वो टेन है, राइट। इसको हम यहाँ पे ऐसे समझ सकते हैं कि हम Try Catch या फाइनली ब्लॉक के अंदर अगर हम control flow statement, control flow statement मतलब क्या, जिससे अपना बेसिकली control flow होता है स्टेटमेंट, जैसे रिटर्न यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं, राइट, रिटर्न यूज़ कर रहे हैं, या फिर आप यूज़ कर सकते हो ब्रेक या थ्रो, या फिर आप यूज़ कर रहे हो कंटिन्यू। ऐसे आप कोई भी चीज़ें यूज़ कर रहे हो, C O N T I N U, ऐसे अगर कोई भी control flow statement वाली यहाँ पे चीज़ें यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पे थोड़ा बिहेवियर चेंज होता है। अब ये देखिए, पहले ये कोड रन हुआ, ट्राई के अंदर गया, अब यहाँ पे ट्राई के अंदर इसको क्या मिला, control flow statement, right. So अगर आप कंट्रोल, यहाँ पे मिला हमें control flow statement, इससे क्या हुआ, इससे ये हुआ कि यहाँ पर इसका जो वर्किंग मैकेनिज्म है ये बोलता है कि देखो जब भी तुम्हें ये मिले तो इससे पहले आओ फाइनली ब्लॉक में, ठीक है। और फाइनली ब्लॉक में यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे रिटर्न टेन कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्या हुआ, एट the end हमें रिटर्न क्या मिल रहा है, दस। तो यहाँ पर काम करने का तरीका यही है कि कुछ भी अगर ऐसा मिलता है तो आप पहले जाओगे फाइनली, यहाँ पे जो एग्जीक्यूट करना कर सकते हो। यहाँ पे अगर आप कंसोल डॉट लॉग लिखते, यहाँ पे अगर मैं लिखता रनिंग ट्राई ब्लॉक, ठीक है, ये देखिए है ना ये चीज़, तो आप यहाँ पे देखेंगे ये रन हो रहा है। अगर मैं यहाँ रिफ्रेश करूँ तो ऐसा नहीं कि यहाँ पर ट्राई ब्लॉक के अंदर नहीं किया गया था, राइट। ये देखिए तभी यहाँ पे रनिंग ट्राई ब्लॉक आ रहा है, लेकिन रिटर्न फाइव नहीं हो रही, राइट। इसके बाद ये कहाँ जा रहा है, अगर मैं यहाँ पे लिखूँ रनिंग फाइनली ब्लॉक, ठीक है, अगर मैं ऐसे लिखता हूँ तो आप ये देखिए बेसिकली यहाँ पे ये भी रन हो रहा है, लेकिन एट the end क्या रिटर्न हो रहा है, रिटर्न टेन, ठीक है, यानी कि फाइनली ब्लॉक ही रिटर्न हो रही है। तो ये कुछ ऐसा काम करता है। और अगर आगे क्वेश्चन ऐसा पूछा गया तो आप इसको रिप्लाई कर सकते हो ऐसे बोल के कि बेसिकली यहाँ पे जो यूज़ हो रही है फाइनली ब्लॉक का वर्किंग मैकेनिज्म या वर्क करने का तरीका ऐसा है कि अगर ऊपर कहीं पर भी इसको control flow statement मिलता है तो तुरंत जंप करके फाइनली में आता है, यानी कि ट्राई या कैच में रिटर्न करने से पहले फाइनली में आएगा, ठीक है। और यहाँ पे जो है वही रिटर्न करेगा। इवन दो आप ट्राई और कैच फाइनली के बारे में और भी पढ़ सकते हो, हमारे पास दो डॉक्यूमेंट है, एक तो एम डी एन पे अवेलेबल है जिसमें आप फाइनली ब्लॉक के बारे में पढ़ सकते हैं। यहाँ पे क्लॉज है कि फाइनली ब्लॉक बेसिकली कैसे काम करता है, और यहाँ पे ये भी बताया गया कि बेसिकली फाइनली ब्लॉक में आप control flow statement use नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि बैड आइडिया मोस्टली क्लीनअप के लिए यूज़ करते हैं। जैसे कि मोस्टली आपने फाइल खोला और आपको फाइल एट द एंड खोला तो कुछ भी आए, एरर आए फाइल खोलते वक्त या कुछ भी, तो एट द एंड बंद होना चाहिए फाइल, राइट। तो फाइनली ब्लॉक दोनों केस में रन होगा, चाहे ट्राई या कैच, चाहे दोनों चीज़, इवन दो चाहे रिजल्ट पॉजिटिव हो, चाहे एक्सेप्शन थ्रो हो या ना थ्रो हो, फाइनली ब्लॉक रन होगा ही होगा। सो बेसिकली यहाँ पे कुछ ऐसा काम कर रहा है और ये क्वेश्चन यहाँ पे अवेलेबल भी है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे खुद कह रहा है कि try block tries to return one, यानी ट्राई ब्लॉक ने ट्राई किया था रिटर्न वन करने के लिए, but before returning the control flow, यानी यहाँ से कंट्रोल का जो फ्लो रिटर्न होने से पहले यहाँ फाइनली ब्लॉक में पहले जाता है और यहाँ पे फाइनली ब्लॉक में जो रिटर्न हो रहा है वही रिटर्न हो रहा है, राइट। सो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। अगर ये चीज़ समझ में आ गई तो थोड़ा इसको और चेंज करते हैं क्वेश्चन को, ठीक है। मैं यहाँ पे क्या करूँगा, simply let x equal to twenty कर देता हूँ, ठीक है, अभी के लिए। और मैं यहाँ पे क्या कर रहा, एक्स को रिटर्न कर रहा, इसको मैं कमेंट को हटा देता हूँ, इस कमेंट को मैं ऊपर शिफ्ट कर देता हूँ, ठीक है, ताकि यहाँ पे नहीं दिखे और क्लियर दिखे ये चीज़ जो लिख रहा। सो यहाँ पे मैं क्या किया, इसी फंक्शन के अंदर मैंने एक नया वेरिएबल क्रिएट किया जिस पे एक्स ट्वेंटी रखा और यहाँ रिटर्न कर रहा, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा, यहाँ पर रिटर्न नहीं कर रहा कुछ, यहाँ पे मैं एक्स इक्वल टू हंड्रेड कर रहा, ठीक है, यानी कि मैंने यहाँ पर रिटर्न एक्स कर रहा और यहाँ पे इसी वेरिएबल को चेंज कर रहा, ठीक है। यहाँ पे इसको कुछ ऐसे समझ सकते हैं, हमने ऑलरेडी JavaScript सीरीज़ में पढ़ाई किया था कि बेसिकली जो प्रिमिटिव डेटा टाइप है, राइट, वो कहाँ पे स्टोर होती है, वो स्टोर होती है हमारे स्टैक के ऊपर, राइट। और जो भी नॉन प्रिमिटिव है, यानी नॉन प्रिमिटिव यानी जो रेफरेंस टाइप है, वो हिप के ऊपर स्टोर होती है, राइट। अब यहाँ पे कुछ ऐसे समझ सकते हैं, क्योंकि इसके बाद एक और इसको थोड़ा सा चेंज करके हम क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। अब ये फंक्शन रन हुआ, राइट, तो एक्स में क्या हुआ, टेन, राइट, यहाँ पे एक मेमोरी है, ठीक है, और यहाँ पे लेट्स से एड्रेस है एक्स टू वन थ्री, कुछ एड्रेस है रैम का, राइट। यहाँ पे क्या स्टोर हुआ, ट्वेंटी, यानी अब एक्स किसको पॉइंट कर रहा है, एक्स पॉइंट कर रहा है इस मेमोरी को जिसका वैल्यू है ट्वेंटी, राइट। अब ट्राई ब्लॉक रन हुआ, अब ट्राई में क्या है, रिटर्न है, राइट, जो कि control flow statement है। तो यहाँ पर हमने क्या पढ़ा, अगर कुछ भी ऐसा इनकाउंटर करता है हमारा फंक्शन या ट्राई के अंदर या जो भी JavaScript, तो इससे पहले यहाँ पे फाइनली में आएगा और ये कोड रन करेगा। अब यहाँ पे जो कोड रन हुआ, यहाँ पे क्या हुआ, एक्स हंड्रेड हुआ, यानी कि अब हमने क्या बोला कि अब जो ये मेमोरी एड्रेस है, राइट, ये किसको पॉइंट कर रहा है, इस पे, इसका वैल्यू तुम कर दो हंड्रेड, राइट। तो अब ये ट्वेंटी हट के क्या हुआ, हंड्रेड हुआ, राइट। अब हमने क्या पढ़ा कि यहाँ पर अब कुछ अगर आगे नहीं है तो फंक्शन क्या रिटर्न कर रहा है, कुछ ना कुछ रिटर्न कर रहा है, यहाँ पे हम देख सकते हैं। तो अब यह फ्लो वापस यहाँ पे जाएगा और जो रिटर्न करना रिटर्न करेगा। लेकिन अब जो एक्स की वैल्यू रिटर्न होनी चाहिए थी क्या, हंड्रेड होनी चाहिए थी, क्योंकि हमारे मेमोरी में क्या रैम में हंड्रेड है। लेकिन ये ऐसा नहीं हुआ, क्यों? क्योंकि यहाँ पे जब ये रिटर्न इनकाउंटर किया तो यहाँ पे जो वैल्यू था उस वक्त क्या था, ट्वेंटी, इसने इसको साइड में रख लिया, ठीक है। और उसके बाद नीचे गया, इवन दो अब वैल्यू चेंज हुआ, ठीक है, इसके बाद भी जब वापस रिटर्न किया तो इसने ट्वेंटी रिटर्न किया, क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो रिटर्न कर रहे हैं क्या है, प्रिमिटिव थे, राइट। प्रिमिटिव यानी कि हमारा ये डिजिट नंबर है, राइट, और ये आता है प्रिमिटिव डेटा टाइप में, यानी कि बेसिकली हम बात कर रहे हैं यहाँ पे वैल्यू है ना, कोर वैल्यू।
इसीलिए प्लेन वैल्यू हमारा क्या है, ट्वेंटी, इसलिए यहाँ पे रिटर्न क्या हुआ, ट्वेंटी, ठीक है। इवन दो आप चेंज करोगे इससे इसको फ़र्क नहीं पड़ा एक्स को, क्यों? क्योंकि एट द एंड यहाँ पे इसने क्या सेव किया था, वैल्यू सेव किया था, है ना, क्योंकि एक्स क्या प्रिमिटिव है, और जब एक्स को अगर पॉइंट आउट करोगे इस मेमोरी लोकेशन पे तो क्या मिला, ट्वेंटी। अब इसी क्वेश्चन को अगर हम चेंज करेंगे, ठीक है, तो हमें क्या मिलेगा, यहाँ पे मैंने क्या किया, एक्स हटा दिया, मैंने पर्सन लिखा और यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट बनाया जिसके अंदर मैं नेम लिख रहा, ठीक है, यहाँ पे मैं रोहित लिख रहा और मैं यहाँ पे क्या कर रहा, यहाँ पर पर्सन रिटर्न कर रहा, ठीक है, और मैं इसके जस्ट नीचे क्या कर रहा, अब ये पर्सन डॉट नेम मैंने इक्वल टू रोली कर दिया, ठीक है, अभी रोली कर दिया यहाँ पे तो ये चेंज हो जाएगा, राइट, ये चीज़ हम देख भी सकते हैं, यहाँ पे ये नहीं रहेगा, सॉरी। तो अब मैं अगर इसको वापस रन करूँ तो आप क्या देखेंगे, यहाँ पे नेम क्या आ रहा है, रोली आ रहा है, राइट, यानी कि यहाँ पे वैल्यू हमें चेंज दिख रही है। इसका मतलब कि ये अगर इसको दोबारा समझेंगे, इसको यहाँ पे समझेंगे तो फ्लो सेम रहेगा Try Catch का, लेकिन यहाँ पे डेटा टाइप क्या है, रेफरेंस है, राइट। हमें पता है बेसिकली रेफरेंस डेटा टाइप किसमें स्टोर होता है, बेसिकली primitive होता है स्टैक में और रेफरेंस होता है हिप में, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ ऐसा रहेगा, एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे देखिए, पर्सन पहले क्या डेटा हमारा क्या ऑब्जेक्ट, ये हमारा रैम है मान लीजिए, ठीक है, और ये रैंडम एक्सेस, जो भी मेमोरी आप दे सकते हो यहाँ पे एक्स टू वन फोर, कोई रैंडम मैंने यहाँ पे मेमोरी दे दिया एड्रेस एक्स सेवन वन टू, ठीक है, ऐसे। तो पहले क्या हुआ, यहाँ पे मेरा डेटा है नेम, ठीक है, यहाँ पे क्या है रोहित, राइट, ये डेटा मेरा यहाँ पे है, ठीक है। अब इसके बाद क्या हुआ, पर्सन को ये डेटा साइन हुआ, तो बेसिकली ये डेटा क्या है, ये डेटा मेरा एड्रेस है, राइट, ये क्या रेफरेंस टाइप डेटा है, यानी कि ये जो डेटा है एग्जैक्टली वैल्यू नहीं है, मेरा रेफरेंस है, और रेफरेंस क्या है, ये जो मेरा एड्रेस है एक्स सेवन वन टू, यानी कि अब पर्सन इक्वल टू क्या होगा एक्स सेवन वन टू। तो अपना यहाँ पे क्या है, यहाँ पे लेट से मैंने एक्स सेवन वन टू रख दिया, और बेसिकली एक्स जो आइडेंटिफाई, सॉरी यहाँ पे एक्स नहीं, एक्स बोल रहा था, पर्सन, पर्सन आइडेंटिफायर किसको पॉइंट कर रहा है, इस एड्रेस को, यानी कि अब कभी भी पर्सन को कोई एक्सेस करेगा तो पर्सन के ऊपर जो वैल्यू है क्या है, एक्स सेवन वन टू, राइट, और x seven one two basically किसको पॉइंट कर रहा है, इसको, है ना, ये डेटा को। तो एट द एंड ये डेटा किसको पॉइंट कर रहा है, ये सॉरी एड्रेस इसको। तो यहाँ पे जो रिटर्न हो रहा था, यहाँ पे एग्जैक्टली रिटर्न मतलब, अ, यहाँ पे पहले ट्राई रन हुआ, ट्राई में जैसे control flow statement आया तो उससे पहले फाइनली, लेकिन यहाँ जो रिटर्न हो रहा था यहाँ पे क्या साइड में रख दिया गया एक्स टू वन फोर, यानी कि रिटर्न तो वही होगा जो है यहाँ पे, राइट, पर्सन के ऊपर क्या है X seven one two, person point कर रहा है इस मेमोरी एड्रेस को। फाइनली रन हुआ, अब पर्सन डॉट नेम यानी कि पर्सन किसको पॉइंट कर रहा है आपको पता है, बेसिकली पर्सन पॉइंट कर रहा है, पर्सन के ऊपर क्या स्टोर है, मेमोरी एड्रेस, यानी कि इस मेमोरी एड्रेस का नेम चेंज करो, तो यहाँ पे रोहित हो गया रोली, राइट, यानी कि अब ये होने के बाद वापस इस फंक्शन को कुछ ना कुछ रिटर्न करना पड़ेगा। रिटर्न में वापस आया और रिटर्न क्या कर दिया एक्स टू वन फोर। तो जब X two one four return हुआ तो बेसिकली ये क्या होल्ड कर रहा है, एक मेमोरी एड्रेस जो पॉइंट कर रहा है डेटा को, यानी कि एक्स सेवन वन टू, और इस पर क्या है हमारा डेटा। अब जो रिटर्न तो वही किया जो था हमारा डेटा, राइट, एड्रेस, इसमें कुछ चेंज नहीं हुआ, और यहाँ पे बस अंतर क्या है, हम यहाँ पे रेफरेंस टाइप डेटा चेंज कर रहे हैं, उस समय क्या था primitive डेटा, इसीलिए जो इस पे वैल्यू है एग्जैक्टली मिल जाएगी, है ना।
सो आई होप आपको समझ में आएगा वीडियो के बारे में, आप और भी पढ़ सकते हैं Try Catch के बारे में। एम डी एन पे डॉक्यूमेंट है और चाहे तो एक स्क्रिप्ट स्पेसिफिकेशन ही पढ़ सकते हो कि बेसिकली कैसे काम करता है। और आई होप आपको वीडियो समझ में आएगी। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.